Dear student, we have to discuss education for sustainable development. हम इसी का रोल बात कर रहे हैं, Early Childhood Education का रोल बात कर रहे हैं, रोल के ऊपर बात कर रहे हैं और सस्टेनेबल सोसाइटी जो है उसके ऊपर हम बात कर रहे हैं। तो हम पॉइंट वन की बात करते हैं। ये चंद पॉइंट हैं जिनको हम देखेंगे ECE के हवाले से और सस्टेनेबल सोसाइटी के हवाले से। जो हमारे पास पहला साल है वहाँ पर हमने बच्चों के अंदर जो चीज़ डेवलप करनी है वो है उनके एटीट्यूड्स, उनकी वैल्यूज़। क्योंकि जब एटीट्यूड्स की बात करते हैं तो उसकी आउटपुट की सूरत में हमारे पास बिहेवियर आता है। जब हम वैल्यूज़ की बात करते हैं तो इसका जो इनपुट है वो आपकी सोच के साथ ताल्लुक़ रखता है। बुनियादी तौर पर इस मॉडल के ऊपर हम पहले भी डिस्कस कर चुके हुए हैं, आपके थॉट्स जो हैं वो बेस बनते हैं आपके वैल्यू सिस्टम पे। आपकी सोच जो है वो बुनियादी तौर पर standard of good and bad का फैसला करवाती है। Standard of good and bad जो है वो आपके एटीट्यूड्स, आपकी फीलिंग्स, आपके इमोशंस के साथ अटैच होते हैं। You say this is good, this is bad, this is good, this is bad. और जब आप ये सोच लेते हैं कि ये बैड है तो एक्शन में, बिहेवियर में आप उसको नहीं करते, और सोच लेते हैं कि ये अच्छा है तो आप उसको करते हैं। अब बुनियादी तौर पर हमने पहले साल के अंदर बच्चों की सोच में यूँ समझ लें कि हमने उस सीड को लगाना है जिसने बाद में बड़ा होकर एक प्लांट बनना है। और वो सीड क्या है? वो सीड आपकी सोच है, आपका थॉट्स हैं। क्योंकि आपके थॉट्स जो हैं उन्होंने आपके वैल्यू सिस्टम को डेवलप करना है और आने वाले वक्तों में आपके जो चैलेंजेस हैं उनको फेस करने के लिए आपके थॉट्स का जो है वो एक बहुत बड़ा रोल है। हम समझते हैं कि जब एक इंसान एक कम्प्लेक्स सिचुएशन में आ जाता है तो बुनियादी तौर पर वो अपने साथ एक जंग करता है, और वो जंग क्या होती है कि उसकी सोच की जंग होती है कि ये अच्छाई है, ये बुराई है, और वो अंडरस्टैंड करता है this is good and this is bad. और उस वक्त उसको डिसीजन करना होता है कि इस वक्त उसने अच्छाई का साथ देना है या इस वक्त उसने बुराई का साथ देना है। अब ये तमाम चीज़ जो है ना, इसकी इब्तदा जो है, जो हमारी सोसाइटी जिसको हम सस्टेनेबल सोसाइटी कह रहे हैं, उसकी इब्तदा जो है वो हमारी ECE से होनी है।
Early child education के अंदर जब हमने उसके थॉट्स डेवलप कर दिए, उसका वैल्यू सिस्टम हमने डेवलप कर दिया, उसके एटीट्यूड्स डेवलप हो गए, तो ये अब उसकी पर्सनैलिटी का एक हिस्सा बन गया है। Now it is part of the personality. उसकी सोच ऐसी डेवलप हो गई हुई है। अब किसी भी कम्प्लेक्स सिचुएशन में वो जब आएगा तो जो डोमिनेंट होगा वो उसकी पर्सनैलिटी होगी, और वो पर्सनैलिटी जिन सोच से बनी हुई है वो उन सोच से डेविएट नहीं करेगा। अब हम इसकी मिसाल ले लेते हैं, आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के इसकी मिसाल देते हैं और आपको ये बताते हैं कि एजुकेशन करिकुलम के अंदर जब एस डी जीज उसका पार्ट होंगे तो वो किस तरह एक रोल प्ले करेगा। हमने फर्स्ट ईयर के अंदर ही बच्चों को जब एनवायरनमेंट के बारे में, सोसाइटी के बारे में और जो फ्यूचर सोसाइटी की आउटपुट है, जिसके अंदर जो हम चाह रहे हैं कि हमें ऐसी पर्सनैलिटीज चाहिए, उससे रिलेटेड जो बातें आज हमने उनके जहन में डाल दी हैं, जो सोच आज हमने उसको डेवलप कर दी है, वो सोच परवान चढ़ेगी और वो आने वाले वक्तों में जब वो सोसाइटी का मेंबर बनेगा, सस्टेनेबल सोसाइटी का हिस्सा होगा, तो वो उसी सोच को लेके चल रहा होगा। अगर किसी वक्त उसको मुश्किल फैसला करना पड़ता है, कोई डिसीजन करना पड़ता है, कोई कॉम्प्लेक्स डिसीजन आ जाता है, तो उसके ऊपर उसकी डोमिनेंट जो थॉट्स होंगे वो थॉट्स होंगे जो उसने वहाँ पे इसी के से उसके डेवलप होते हुए आ रहे हैं। आप कोई भी एग्जांपल ले लें, हम डिस्क्रिमिनेशन की बात करते हैं। अगर आपने एक बच्चे को इसी के पहले साल के अंदर उसको ये बता दिया कि डिस्क्रिमिनेशन एक अच्छी चीज़ नहीं है, वो चाहे जेंडर के हवाले से हो, रिलीजन के हवाले से हो, कल्चर के हवाले से हो, तो ज़िंदगी के किसी भी मरहले पर अगर उसको कोई फ़ैसला करना आएगा और उस फैसले के अंदर अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए कि जहाँ पे कोई डिस्क्रिमिनेशन हो रही होगी, तो वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं होने देगा।